साहस सरुकार साहस सरुकार ते कहा फीफा द्वारा ए आई एफ एफ का निलंबन हच्वाएं अंडर सेवेंटीन विश्वकाप का आयो जन सुनिशित करें और इसाम में बाढ़के स्तिकमीर ही रकोंट बांध के चालिस पाट अखुले दस जिलों में बारिश का हाई अलर्ट अब उधावी नाइट राइडर्स ने की टीम की खोशना कैरे बी आई खिलाडियों को दिखेगा दब नमस्कार प्राइम टीवी में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साश्रका मैरोत्रा शुरुवात करते हैं प्राइम उतर प्रदेश की गाजिवाद के जुला कारगार में अमरित महस्त सप्ताह मनाया जो आ रहा है जिसके चलते डासना जेल में खेलों की प्रतियों गिता रखी गई है जिसमें कैरंबो चैस जैसे खेलों में कैदियों ने बढ़ चड़ कर हिस्सलिया साथ ही एक ड्रॉइंग प्रतियों गिता भी रखी गई थी जिसमें कैदियों ने बेहद ही आकरशित तस्वीरे बनाई हैं जो आनकारी के मताबक जेल में बंदियों के मानसिक तहनाओ को कम क संबल में हिंद स्टेटियम में एनसी सी कांड़ेट्स की भरती के लिए च्वयन व्रक्रिया का आईयोजन किया गया इस असर पर काफी संख्या में कॉलेज के विद्यारती शारिरिक परिक्षर के लिए मौझूद रहे वहें पर कॉलेज के वाइस प्रिंसपल ने बताया कि हर साल कॉलेज में NCC Candidates के लिए विद्यारतियों का चेन किया जाता है जबार जोबालिस छात्रों को NCC Candidate के तहत भरतिक किया जाएगा इसमें जो है हम लोग बहुत पहले जैसे जैसे बच्चे का एड़िशन होता जाता क्लासों आते जाते हैं उनको हम तैयारी करवाना city कर देते हैं और उस में होता वोडकों को हर छमाइत Leia Basic नंबर आते हैं चाहे सामाजीक्जिकशी हो चाहें ग्यान हो जाए मैंध हो चाहे कोई अधर सब्जेक्ट हो उनको हम उसी हिसाब बताते हैं है बहुत का जन्रम मंत्री कौन है उत्तब देश का मुख मंत्री कौन है जनल नौलिज से सम्मंदित बहुत सारी चीज़ें इनको बताते रहते हैं जिससे कि इनको आसानी रहे पेपर देने में जब इनकी भरती हो सम्मल में नकासा थाना इलाके में गाओ गैलूआ के पास जाहर वीर के दर्शन करने जा रहे श्रद धालू से भरी बस माजिक पलट गई हाथ से में पंदर श्रद धालू घायल हो गए और साथ लोगों को गंभीर चोटे आई हैं जिन्हें आनन फानन में हस्पताल में भरती कराया गया जिसमें से दो को हाईर सेंटर रेफर किया गया है कि लेटार लोगों के चोट आई है आन जि कितने लोगों के चोट आई है आप चुछी से एक्ट्यूड़ेंट हुआ है चोट आती इससा अब वो कहा है चोटा को टाजी वहीं पहाई है अजी कि अगरका नोगे कि पार पुरिजिए अट पूछी है लगबक कितने लोगों के चोटाई है? गाज़यबाद के थाना कवीनगर छेत्र के लालकुआ रोट पर एक रिहाईश्री मकान में अचानक आग लगई आग लगने से आसपास के लोगों में दहश्चत पहल गई सूचना पर पहुँची फायर ब्रिगेट की टीम नहीं कड़ी मश्रक्कत के बाद आग पर काबू पाया गनी मत रही कि इस हाथ से में किसी को कोई नुकसान नहीं पहुचा घरों में से लोगों को सुरक्षृत बाहर निकाल लिया गया जानकारी के मताबेक आग लगने का कारण शौर्ट सर्किट बताया जा रहा है इस लाग बच्छे चालीस मिनक पर तुर्ट नहीं में लालपुआ मों एक मकान में आग लगी है कट्काल पायर ये जे टेट वाली के चार गाड़िया वेगी देए यहां दिखा जया कि लालपुआ रोड पर लाया तो कुखम के बगल पर आवाती मकान शुकाइती है हर्दोई में कोदवाली शोहर चेतर के मोहला राधनगर के एक शुक्स ने ससुराली जन के उत्पीडन और पलिस की प्रताणना से परिशान होकर आत्मात्या कर ली जुसकी सूचना पलिस को परिजनोंने दी वही पर मौके पर पहुचे पलिस ने शुफ को बरामत करते हुए सुसाइड नोट सामने आया है जिस वे ससुराल वालों और पलिस पर आरोप लगाया गया है फिलहाल पलिस ने शुफ को पोस मौटम के लिए भेज़ दिया है परिजनों के रिपोर्ट पर उसको पोस मौटम के लिए भेजा गया अभी तक अन्य कोई इसमें बात नहीं आई थी कुछ मीडिया चैनलों में एक खबर चल लए है कि कोई सुसाइड नोट मिला है जिसमें उसके पत्नी और पत्नी के घरवालों को और साथ में पुलिस को दोशी पराया गया है अभी तक अधिकारी ग्रूप से हमारे पास कोई भी शिकायर या कोई सुचकर नहीं पर आप दो लिए बुलन शहर में एक युवती ने प्रेमी और अपने परिवार वालों के साथ मिल कर अपने ही पती की हत्या कर दी वहीं गुसाई ग्रामीडों ने चांदपुर रोड पर मृतक युवक के शफ को हाईवे पर रखकर जाम लगाते हुए युवक के मुख्य आरोपी और ससुराली जनों की गिरफतारी के लिए जिम कर हंगामा किया मौके पर वाची पुलिस और एस पी सशांक सिंग ने मुख्य आरोपी की जुल्द गिरफतारी का आश्वासन दिया कई घंटे की मश्रकत के बाद जाम को खलवाया गया मेरी भावी की बेहन ने और कनिया सिंग ने और कनिया सिंग के संग किसी और एक अग्यादबक्ती था और उनके साथ में उनके ससुर्वी थे, ये चार-पांच लोग थे वहाँ पर, उसके साथ मैं बारदात करी है, उसको गोली मार के अक्तिया करी गी है, मैं पिछले बारत हारी की रात को ये दुरगटना होई है, और वो वलंदा अभी तक फरार है, उसकी गरफतारी चाहता हू और मैं अपने लिए सिग्रोर्टी की मांग करता हूँ, जब तक ही वो जेल में पहुच ना जाए, उसको सजा ना मिल जाए उसका नईया ना तीन मर्डर करने के गई है, बटा वो कौन लोग थे? वो कन नईया था, आप जानते हैं उन लोगों, आप थे उस टाइम मापर, आपके सामने मार दे थी हैं, उसने ना मेरे सामने मार दे पर दिखा नईया वो, देखिए ये बीती 13 तारिक को जोगिंदर ह ने रहने वाले हैं, इनका अरणिया में ससुराल है, अपनी ससुराल गए हुए थे, वहां पे इनकी गोली मार दी गई थी, बीती 15 तारिक को इनका दिली में इलाज के दोरान देहान थो गया, तो परिवार वालों ने एक तहरीर दी थी, जिसमें इनकी पत्नी, इनके पत्न की बहन की गिरफतारी हो गई है, आज जब ये लोग शव दहन करने यहां पे आ रहे थे, तो शमशान घाट के बाहर इन्हों ने रोट पे रखके, बाडी को रखके, वहां पे रोट चाम किया था, इनकी दो तीन मांगे थी, इसमें से एक मांग थी कि इनका जो बच्चा है उसको सुरक्षा का आशवाशन दिया जाए और जल से जल किरफतारी हो राजधानी लगनाव में चिननठाना छेत्र में कैट बरी चॉकलेट के गोदाम में चोरों ने 17 लाक रुपे की चॉकलेट और टॉफी पर हाथ साफ कर दिया जानकारी के मुताबिक 15 अगस की रात को चोरों ने इस बड़ी चोरी को अंज़ाम दिया चोरी करने के बाद चोरों ने CCTV, DVR और घर का कुछ सामान भी चुरा ले गए सूचिना मिलने पर पहुँचे गोदाम माले के राजवेंद्र सिंग सिद्धू ने चिनहट धाने में IPC की धारा 380 में मुकदमा दर्च कराया हाई मैंनम राजवेंद्र सिद्धू है और कल हमारे हाँ चिनहट में हमारे घर पे चोरी हुई है जिसमें घर का काफी सब्सामान और हमारा कैडवरी का काम था उसमें काफी सब्सामान था करीब 17 लग का समान गोड़ान से चोरी हुआ है इसके लिए हमने एफ़ेर भी कराई है और बहुत इंपोर्टन है क्योंकि ध्यान देना पड़ता है कि आज की डेट में आप कहां पे प्राइम उत्रप्रदेश में फिल हाल इतना ही देश दुनिया के तमाम ख़बरों के लिए देखते रही है प्राइम टीवी प्राइम प्रुष्पार प्रुष्पार अब